क्यों भटकना इधर उधर जब चैनल है आपके पास RD Science Decoder. This is Ekram this side, welcome to all of you in today's class, है ना। आज के क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए बाबू, हम लोग NISHU कोर्स लॉन्च कर चुके हैं और NISHU कोर्स में जो फिजिक्स सेक्शन है बाबू, वो हम लोग पढ़ रहे थे। और पिछले क्लास में, ठीक है, पिछला एक चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट किया था, है ना, टेन, वो क्या था, motion and measurement of distance, हम लोग पहला चैप्टर फिजिक्स का, ठीक है, और आपके बुक का दसवां चैप्टर था, ठीक है। और फिर उसी को हम लोग कंटिन्यू करके फिजिक्स सेक्शन को अपन कंटिन्यू करते हैं। और दूसरा चैप्टर है ना, फिजिक्स सेक्शन का दूसरा chapter light shadows and reflection, ठीक है, ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और बहुत प्रैक्टिकल चीज़ को इसमें फिल करने का मौका मिलेगा। आप डे टू डे लाइफ में इन बहुत सारी चीज़ को आप अब देखे होंगे, लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रहा होगा कि इन सब चीज़ों में भी फिजिक्स है, इन सब चीज़ों में भी फिजिक्स को जानने को मिलेगा, है ना। तो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आप पेशेंस बना के पूरा till end the till end of the video आप पूरा रहना, अच्छे से देखना, एक एक चीज़ को, सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और ज़्यादा हम इस अभी बात नहीं कर रहे हैं आपसे, क्योंकि आपको एटीट्यूड पता है कि Rd Science Decoder पे किस तरीके से पढ़ाया जाता है ना। आपने पिछला चैप्टर भी करा होगा, है ना, और पिछले कई चैप्टर्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का अपलोड है, आप वहाँ से देख सकते हैं बाबू, ठीक है। चलिए अब हम लोग कंप्लीट करते हैं, शुरू करते हैं, प्रोसीड करते हैं आगे, है ना, लेक्चर में। आज इंट्रोडक्शन क्लास है, छोटी क्लास होगी, हम लोग समझेंगे थोड़ा सा बेसिक, ठीक है, syllabus पे बात करेंगे, छोटी छोटी चीज़ हम, हम लोग समझेंगे किस तरीके से है, है ना बाबू। चलिए, तो क्या है, पेन पेपर वाटर बॉटल लेके आप अच्छे से शांति जगह पे बैठ जाइए, ताकि हम एक एक चीज़ आपसे अच्छे से डिस्कस कर सके, बहुत ही लूसिड वे में, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में और बहुत ईजी लैंग्वेज में, ठीक है। आइए, सबसे पहले क्या है, आज क्या है, थोड़ी सी फॉर्मेलिटीज़ हम लोग पूरा कर लेते हैं। आज बाबू लेक्चर वन है ना, इंट्रो इंट्रोडक्शन क्लास है आज, ठीक है। आज इंट्रोडक्शन क्लास है। एक मिनट, एक मिनट आप मुझे टाइम दीजिए, क्योंकि यहाँ पे तो लगा ही नहीं है, है ना। एक मिनट, आप ncert बुक है तो ncert बुक आप निकाल लीजिए, ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लोग डिस्प्ले पे देख के एक एक चीज़ को कर सकते हैं अच्छे से, है ना। चलिए, तो हम लोग कंटिन्यू करते हैं इस चीज़ को। और सबसे पहले आज लेक्चर वन है, ये चीज़ आप, आपको लिखने का टाइम दिया जाएगा, इस चीज़ के लिए आप टेंशन नहीं लेना, ठीक है। लेक्चर वन चैप्टर, ऐसे तो एलेवेंथ चैप्टर है ना आपके बुक के अकॉर्डिंग अगर हम लोग लिखे, लेकिन फिजिक्स का दूसरा चैप्टर है, ठीक है। लाइट, थोड़ी सी फॉर्मेलिटीज हम लोग कर लेते हैं। अभी आप लिखना नहीं, लिखने का टाइम बिल्कुल दिया जाएगा बाबू, ठीक है। Light, shadows And reflection, ये आपका चैप्टर है। देखो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आप, आप जब पढ़ोगे तो यू विल फील कि इससे इंटरेस्टिंग चैप्टर तो कोई हो ही नहीं सकता। और पर्सनली मुझे भी इस, ये चैप्टर पढ़ाने में बहुत मज़ा आता है ना, बहुत मज़ा आता है, क्योंकि ये इस तरीके का चैप्टर है ही कि आपको बहुत सारे चीज़ को एनालाइज करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। बहुत प्रैक्टिकल चीज़ है ना, कुछ ऐसा नहीं है कि आपको फील नहीं होगा। तो अगर आप समझ समझ के एक एक चीज़ को पढ़ोगे तो काफ़ी मज़ा आने वाला है, बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये आपका आज इंट्रो क्लास है, ठीक है बाबू, आज इंट्रो क्लास है जिसमें हम लोग बेसिक syllabus समझेंगे, उसके बाद फिर हम लोग थोड़ा इंट्रो देखेंगे, फिर नेक्स्ट क्लास से हम लोग टॉपिक कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। वीडियो पॉज करें, पहले इतना लिख लीजिए आप। आई होप कि आपने लिख लिया होगा, है ना। आइए सबसे पहले क्या है, हम लोग किस तरीके से पढ़ते हैं, तो हम लोग सबसे पहले syllabus जानते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको एक रोड मैप पता होना चाहिए। अगर आपको एक रोड मैप पता होगा कि इस चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ना है तो आप अच्छी तरीके से, है ना, उस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग, अ, syllabus जानते हैं कि इसमें क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहला टॉपिक आपको ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन है, ठीक है, अ, जिसमें ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं इसके बारे में समझेंगे हम लोग। अभी आप नहीं लिखना, अभी आप सिर्फ देखते जाओ, आपको एंड में लिखने का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो अभी आप सिर्फ समझते जाओ। ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट की बात करी गई है कि ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट क्या होता है। दूसरा ओपेक ऑब्जेक्ट की, सब जब टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे तो काफ़ी बढ़िया तरीके से हम लोग डिस्कस करेंगे, एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा, है ना, क्लियर करके पढ़ेंगे। और तीसरा एक ऑब्जेक्ट है ट्रांसलूसेंट, और आप कई चैप्टर में भी पढ़े होंगे, है ना, दूसरा चैप्टर में भी इसको पढ़ाया गया है, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ आया है तो इसको हम लोग बढ़िया तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है। तो पहला टॉपिक आपको ये पढ़ना है। दूसरा टॉपिक पढ़ना है शैडोज के बारे में, व्हाट एग्जैक्टली, है ना, what exactly are shadows. Shadows के बारे में समझ लेंगे कि शैडोज होता क्या है। तीसरा टॉपिक में आपको एक कैमरा के बारे में पढ़ना, ठीक है, पिन होल कैमरा। जब हम लोग ये टॉपिक पढ़ेंगे तो वहाँ पे एलेबोरेट कर दिया जाएगा। लास्ट है ना, फोर्थ एंड लास्ट टॉपिक है मिरर्स। मिरर्स के बारे में समझेंगे एंड रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बारे में। ये आपके सामने चार टॉपिक्स पढ़ने हैं, ठीक है, बस यही चार टॉपिक्स पढ़ना है इस चैप्टर में, ठीक है। वीडियो पॉज करें, पहले इतना लिख लीजिए आप syllabus.
आई होप, आई होप कि आपने लिख लिया होगा, है ना बाबू। चलिए अब हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं, कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि अभी हम लोग क्या-क्या बेसिक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ncert में हम चलेंगे, ncert के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। ncert में अभी हम लोग मूव कर रहे हैं, अभी जस्ट चलेंगे ncert पे, है ना। ncert आप निकाल लीजिए, ठीक है बाबू। आइए सबसे टॉप में जो पैराग्राफ दिया हुआ है ncert में, ठीक है, इंट्रोडक्शन कर रहे हैं आज, बेसिक कर रहे हैं, ठीक है। आइए सबसे पहला जो है ncert में पहले हम लोग चलते हैं, ncert में चलते हैं, ठीक है। ये आपके सामने ncert है, ठीक है, ncert। इसमें तीन टर्म है, देखो मैं कलर चेंज कर देता हूँ, रेड ले लेता हूँ, है ना। आइए ये देखिए, लाइट एक पहला टर्म है, शेडोज और ये रिफ्लेक्शन, ये तीन टर्म है ना बाबू। चैप्टर एंड होते होते आपको लाइट, शेडोज और रिफ्लेक्शन तीनों के बारे में बढ़िया पकड़ हो जाएगा आपको। सभी तीनों टर्म में क्या डिफरेंसेज है, क्या अलग-अलग, अ, प्रिंसिपल रखता है, क्या है नहीं है, हर चीज़ आपको पता चल जाएगा। अभी हम लाइट, शेडोज और रिफ्लेक्शन बात करने वाले नहीं है, अभी सिर्फ, अ, ये शेडोज स्पेशली हम लोग इसको सेपरेट नहीं पढ़ेंगे, इस ये सब टॉपिक के अंदर पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, तो अभी हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे, ठीक है। अभी हो सकता है तो सिर्फ, सिर्फ लाइट पे बात करेंगे, तो लाइट इंट्रोडक्शन में पढ़ाई जाएगी, ठीक है। आइए सबसे देखिए, अगर आप ncert देखोगे तो ये जो पहला पा-, पैरा है आपके सामने, इसमें क्या समझाने की कोशिश करी जा रही है। देखो पहले भी मैंने बता चुका है, है ना, पहले भी मैंने आपसे बात करा था कि हम लोग किस तरीके से पढ़ेंगे। देखो हम लोग जो इंग्लिश में मैटर लिखा हुआ है उसका सिर्फ ट्रांसलेशन नहीं करेंगे, वो हमारा टारगेट नहीं होता है, ठीक है, वो टारगेट नहीं होता है। तो क्या करेंगे भैया, हम लोग जहाँ समझने वाली बात है वहाँ पे हम लोग काफ़ी टाइम खर्च करेंगे, उसको समझेंगे अच्छे से, है ना। जो इन्फॉर्मेशन वाली पार्ट है उसको मैं बता भी दूंगा कि आपको ये चीज़ याद रख लेना है। जहाँ पे एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट होगा वहाँ पे हम लोग डिस्कस भी कर लेंगे अच्छे से। तो हमारा टारगेट ये नहीं होना चाहिए कि इंग्लिश का हिंदी मतलब करते रहो, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको समझना है कि ये पॉइंट डालने का क्या मतलब है। ncert आपको भी पता है कि ncert कितनी प्यारी बुक है, कितनी प्रिसाइजली, कंसाइजली और कितना मीनिंगफुल वे में लिखा गया है। तो इस चीज़ को अच्छे से यूज नहीं करोगे, अच्छे से जिस एटीट्यूड से ncert वाला कह रहा है आपको पढ़ने के लिए, उस तरीके से पढ़ना है आपको, ठीक है। अगर आप उतनी शिद्दत से पढ़ोगे, उतना टाइम इन्वेस्ट करके पढ़ोगे, तभी आपको ncert, अ, समझ में आएगी और ncert का रिस्पेक्ट हो पाएगा, ठीक है। क्योंकि जितना जिस, जिस अंदाज से लिखा गया है उस अंदाज से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है बाबू। तो आइए ये फर्स्ट पैरा में है ना, फर्स्ट स्टेंजा में क्या कहने की कोशिश करी जा रही है।
देखिए, आप अपने आसपास, है ना, अपने आसपास बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स देखते हो, ठीक है, और देखना, और मैं कंक्लूड भी कर दूंगा, किसी भी टॉपिक को पढ़ाने के बाद मैं कंक्लूड कर दूंगा, लिखवा भी दूंगा कि आपको लिखना क्या है, है ना। इस सब चीज़ के लिए आप टेंशन फ्री रहना, और नोट्स कैसे प्रिपेयर होगा उन सब चीज़ के आपको सोचना ही नहीं है, क्वेश्चन आंसर करना ही नहीं है, ठीक है। एक बार जो मैं जिस तरीके से कह रहा हूँ वैसे आप फॉलो करना, बस सिर्फ आप सुनना बाबू गौर से, और जो कह, कहा जा रहा है उसको आप कोशिश करना कि मैं जितना कर सकता हूँ, है ना, उस चीज़ को आप फॉलो करना। तो हमारे आसपास है ना, हमारे आसपास बहुत तरह के ऑब्जेक्ट्स है, है ना। फर्स्ट स्टेंजा में यही बात किया जा रहा है ऑब्जेक्ट्स के बारे में। जब आप रास्ते से होकर स्कूल जा रहे होंगे तो आपके आसपास में क्या है, बस दिखाई देगा, cars, cycles, trees, animals, sometimes flowers भी दिखाई देंगे। तो इन सब चीज़ों का एग्जाम्पल दे के आपको समझाने की कोशिश करी जा रही है कि ये सब ऑब्जेक्ट्स है, ऑब्जेक्ट्स का एग्जाम्पल है, और हम लोग कैसे देख पाते हैं, हम लोग कैसे देख पाते हैं इन सारे ऑब्जेक्ट्स को। देखो कितना ऑब्जेक्ट है, इन सारे ऑब्जेक्ट्स को कैसे देख पाते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स के बारे में एक्सप्लेनेशन करके, ऑब्जेक्ट्स का एग्जाम्पल दे के आपको समझाने की कोशिश करी जा रही है कि how we सी, हम लोग कैसे देखते हैं, क्वेश्चन किया जा रहा है, तो कैसे देखते हैं बाबू। तो कहीं ना कहीं इसके पीछे जो आंसर है वो लाइट है, ठीक है, कि कोई भी ऑब्जेक्ट को हम इसलिए देख पाते हैं क्योंकि वहां पे लाइट होता है। इस चीज को और मैं एक्सप्लेन करता हूं, थोड़ा सा आगे चलते हैं, ठीक है। लाइट कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कोई भी ऑब्जेक्ट देखने के लिए, है ना। दूसरा पैरा में चलते हैं। देखिए, लाइट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि लाइट के बिना हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देख ही नहीं पाएंगे। कैसे? देखो, अगर आप जो ये ऑब्जेक्ट आप देखे हो, हाउस, कार, साइकिल्स, ट्रीज, ये सब, अगर यही सब चीज को अगर आपको रात में देखने को मिलेगा, है ना, नाइट में, अगर सेम प्लेस पे आपको जाके नाइट में देखने को मिलेगा जहां पे एकदम कंप्लीटली डार्क होगा, एकदम अंधेरा ही अंधेरा होगा, क्या आप उस चीज को देख पाओगे? नहीं देख पाओगे। क्यों? क्योंकि वहां पे डार्कनेस होगा, वहां पे अंधेरा होगा, है ना। और अंधेरा के वजह से, क्योंकि एब्सेंस ऑफ लाइट है, वहां पे एब्सेंस ऑफ लाइट है और लाइट नहीं है बाबू, इसलिए तो आप वहां पे जो ऑब्जेक्ट है वो आप नहीं देख पा रहे हो। तो क्या पता चला अगर आप डार्क रूम में, डार्कनेस में जाते हो तो वहां पे विजन पॉसिबल है? क्या आप देख सकते हो? आंसर मुझे करो, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। विजन पॉसिबल है, यस या फिर नो? तो भैया अंधेरा में आप नहीं देख पाओगे, विजन पॉसिबल नहीं है, नो, ठीक है, विजन पॉसिबल नहीं है, नहीं देख पाओगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लाइट का रोल होता है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट को आपको देखना है तो वहां पे लाइट रहना चाहिए, रोशनी रहना चाहिए, है ना, तो ही आप देख पाओगे। तो लाइट का इंपॉर्टेंस पता चल रहा है आपको कि लाइट का कितना इंपॉर्टेंस है। लाइट आप जस्ट इमेजिन करके देखो, आप जिस रूम में बैठ के पढ़ रहे हो, आप बल्ब जल रहा है, ठीक है, आप सभी चीज़ को देख पा रहे हो, अपने आसपास सारे सामान को देख पा रहे हो। अगर लाइट बंद, लाइट चली जाती है, है ना, बिजली चली जाती है, लाइट बंद हो जाती है, तो क्या आप आप उस चीज़ को देख पाते हो जो आपके चारों तरफ रखा हुआ है? नहीं देख पाते हो। तो क्या पता चला भैया कि लाइट यहाँ पे बहुत अहम रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि लाइट के बिना हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट को देख ही नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये जो है, यहाँ पे लाइट का रोल समझाने की कोशिश करी जा रही है कि ला-, लाइट का रोल कितना बड़ा है। ये सबको मैं कंक्लूड कर दूंगा, ये सबको लिखने की ज़रूरत नहीं, बस अभी समझो आप, ठीक है, अभी आपको समझना है। तो इतना हम लोग डिस्कस किए हैं ना, ये सब अभी डिस्कस मैं कर रहा हूँ आपसे, इसके लिए टेंशन नहीं लेना है ना, इसको मैं अभी, अभी जस्ट डिस्कस कर रहा हूँ आपसे। आइए कुछ एक चीज़ को मैं लिखवाता हूँ, है ना, ncert, अ, को हमने देख लिया, ठीक है, और आइए अब हम लोग चलते हैं बोर्ड पे, ठीक है, आइए अपना बोर्ड पे चलते हैं, वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से और आगे हम लोग समझ सकते हैं यही चीज़ को काफ़ी बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो मैं क्या समझा रहा था आपको, आइए सबसे पहले, सबसे पहले जो है ना, अ, ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन किया गया था, ठीक है ना, क्योंकि आप अपने आसपास ऑब्जेक्ट को भी देखते हो, जैसे कि, अ, ऑब्जेक्ट मतलब table, fan, chair, pen, pencil, है ना, पेपर, ये सारे चीज़ को देखते हो, और एनिमल्स को भी देखते हो ना, कई तरह के एनिमल्स, डॉग, कैट, है ना, इस तरीके को देखते हो। तो हम लोग ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन कर रहे हैं। पहला इंट्रो, इंट्रोडक्शन क्लास है, ऐसी हैशटैग डाल के आप लिखना, और आपको पता ही है कि हम लोग किस तरीके से पढ़ते हैं, है ना, तो ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। जो, जो स्टूडेंट कनेक्टेड है, है ना, शुरू से, तो उनको पता है कि इस चैनल पे किस तरीके से पढ़ाया जाता है ना। ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। और क्लास देखो, कोई भी ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना है ना, तो पहले आप जानने की कोशिश करना कि ये क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या है, कि हम लोग किस आधार पे क्लासीफाई करते हैं। जैसे कैसे, अ, किसी भी क्लासरूम में जाओगे तो लड़का इस साइड बैठेगा, लड़कियां इस साइड बैठेंगी। ये क्यों होता है? ये क्योंकि क्लासिफिकेशन है, और वहाँ पे जो बॉयज़ एंड गर्ल्स को अलग-अलग रखा जाता है, तो इसका बेसिस क्या है? वहाँ पे बेसिस है जेंडर, है ना, गर्ल्स इस साइड और बॉयज़ इस साइड, ये जेंडर के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन किया जा रहा है, इसका बेसिस क्या है? बेसिस आप पूछोगे ना कि भैया इसका बेसिस क्या है, तो इसका बेसिस है लाइफ एग्जिस्टेंस। अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर लाइफ एग्जिस्ट कर रहा है तो मैं उसको क्या बोलूँगा कि वो लिविंग थिंग्स है, लिविंग ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या है, किस आधार पे हम लोग क्लासिफाई कर रहे हैं? लाइफ एग्जिस्टेंस के बेसिस पे। तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि इफ, इफ लाइफ, अभी मत लिखना आप, इफ लाइफ एग्जिस्ट, ठीक है, इन देम, अगर लाइफ एग्जिस्ट कर रहा है उस ऑब्जेक्ट के अंदर में, तो मैं कह सकता हूं कि वो लिविंग थिंग्स है, ठीक है। ये चीज़ आपको पता है।
अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर लाइफ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, लाइफ बेसिक चीज है, एकदम बेसिक चीज है, हम बेसिक से ही शुरू कर रहे हैं आपको, ठीक है। लाइफ डजेंट एग्जिस्ट, अगर लाइफ ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है उसके अंदर, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि भैया ये नॉन लिविंग थिंग्स है। क्लियर है कि ये नॉन लिविंग थिंग्स है। तो ये ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन, अभी बहुत सारा क्लासिफिकेशन हम लोग आगे देखते रहेंगे। तो आपको समझ आ गया, वीडियो पॉज करें और इतना लिख लीजिए आप। आई होप कि आपने लिख लिया होगा ना, बहुत क्यूट स्टूडेंट है। कुछ एक एग्जाम्पल देख लीजिए। लिविंग थिंग्स का एग्जाम्पल क्या होगा? लिविंग थिंग्स का आप एनिमल्स हो गया, एनिमल्स में कई तरह के जानवर आ गए। ह्यूमन बींग्स, हम इंसान लोग, है ना, ये भी क्या है, लिविंग थिंग्स है। नॉन लिविंग थिंग्स में स्कूल बस, स्कूल बस हो गया, पेन हो गया, पेपर हो गया, ये सब क्या है, कुछ एक एग्जाम्पल ही हम लोग देख रहे हैं। ये सब एग्जाम्पल हो गया नॉन लिविंग थिंग्स का। तो पहले ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन हम लोगों ने कर लिया कि किस तरीके से क्लासीफाई करते हैं, ठीक है। और रही बात ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो ऑब्जेक्ट हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है, यहाँ पे डिस्कस नहीं करने वाले हैं। तो इतनी बात क्लियर हो गई, वीडियो पॉज करें, एग्जाम्पल लिख लीजिए आप। आई होप कि आपने लिख लिया होगा, है ना, इतनी बात क्लियर है। और आगे बढ़ते हैं और आगे एक और हैशटैग डाल, डाल के आप लाइट के बारे में समझना। लाइट के बारे में अभी आप समझे, देखिए लाइट के बारे में कि लाइफ कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बाबू। क्यों? क्योंकि लाइट के बिना, लाइट के बिना जो है ना हम लोग देख नहीं पाएंगे। लाइट अगर सोचो आप कि अगर लाइट नहीं होता, अगर लाइट नहीं होता तो आप कोई चीज़ देख ही नहीं पाते, है ना, देख ही नहीं पाते, क्योंकि आप, आपको लाइट का इंपॉर्टेंस पता चल गया कि कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है हमारे लाइफ में लाइट, है ना बाबू। तो लाइट की वजह से हम लोग देख पाते हैं। तो लाइट के बारे में एक चीज़ लिखना कि ये लाइट क्या होता है ना, समथिंग, ये कुछ तो है जिसके वजह से, something that makes what, that makes vision possible, vision possible. और आज हम लोग देख पाते हैं वो, वो इसलिए क्योंकि हमारे आसपास लाइट प्रेजेंट है, ठीक है। तो लाइट का इतना बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, आप इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो। लाइट के वजह से ही आप चीज़ों को देख पाते हो, ठीक है, ये क्लियर रखना आप, लाइट के वजह से ही चीज़ों को आप देख पा रहे हो, ठीक है। और ये आपको मदद करता है, लाइट जो है ना, it helps us, it helps us see object, है ना, तरह तरह के आइटम को देखने के लिए जो है ना ये कैपेबल बनाता है आपको। लाइट के बगैर आप देख ही नहीं पाते। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाबू, आपको समझ में आना चाहिए कि लाइट के बगैर जो है ना, लाइट के बिना ये लाइफ जो है ना, लाइफ मीनिंगलेस है, ठीक है। तो लाइट की बहुत बहुत अहम रोल है हमारे लाइफ में। और लाइट, लाइट के बारे में दो चीज़ और समझो कि अगर लाइट कहीं भी प्रेजेंट है, अगर लाइट कहीं भी प्रेजेंट है तो आप मुझे आंसर करो, क्या विजन विजन पॉसिबल होगा?
बिल्कुल विजन पॉसिबल होगा। अगर लाइट कहीं पे एब्सेंट है, लाइट नहीं है, ठीक है, लाइट रोशनी नहीं है, लाइट का मतलब क्या, रोशनी नहीं है, तो विजन पॉसिबल होगा? विजन पॉसिबल नहीं होगा, मतलब विजन इम्पॉसिबल, आप नहीं देख पाओगे चीज़ों को जो आपके आसपास रखा जाएगा। तो ये दो पॉइंट है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रटने वाली कोई बात नहीं है, आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको समझ आ गया होगा क्योंकि हम लोग इतना डिस्कस कर ही के पढ़ रहे हैं, आपको दिक्कत नहीं होगा, मुझे इतना तो उम्मीद है बाबू, है ना। वीडियो पॉज करें, इतना लिख लीजिए आप। आई होप, आई होप कि आपने लिख लिया होगा, है ना, बहुत क्यूट स्टूडेंट है। देखिए फिर अभी ncert में हम लोग चलते हैं, फिर जो एक और क्लासिफिकेशन है ऑब्जेक्ट है, एक और क्लासिफिकेशन है जिसका बेसिस क्या है, उसका बेसिस ये है कि वो ऑब्जेक्ट लाइट, खुद का लाइट इमिट कर रहा है कि नहीं, इमिट का क्या मतलब, जनरेट कर रहा है कि नहीं, है ना, उत्पन्न कर रहा है कि नहीं, उत्पन्न समझ रहे हो ना आप, प्रोड्यूस, है ना। एक मिनट, आप भी पानी पीते रहना, है ना, बोर नहीं होना, अच्छे से एंटरटेन करके पढ़ेंगे, बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। आप टाइम खर्च करो, अगर टाइम खर्च करने को पड़ रहा है तो करो खर्च, क्योंकि देखो बाबू, अगर आप टाइम खर्च करके किसी भी चीज़ को सीखते हो ना तो वो लॉन्ग टर्म के लिए आपके साथ होता है, आपके पास होता है, है ना। आप जल्दी जल्दी घबरा के कंप्लीशन पे ध्यान मत देना कि मैं आज ये कंप्लीट कर दूंगा, वो कंप्लीट कर दूंगी, ऐसा करके कुछ सोचना नहीं है आपको। आपको बढ़िया तरीके से एक एक चीज़ को, एक एक चीज़ को क्लियर करके, मतलब एक एक डाउट आपके मन में जो भी डाउट आता है, छोटी से छोटी डाउट क्यों ना हो, बड़ी से बड़ी डाउट क्यों ना हो, आप सब डाउट को क्लियर करोगे। अगर फिर भी आपको लगता है कि मेरे डाउट क्लियर नहीं हो रहा तो आप मुझे कमेंट करना बाबू, मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो भी डाउट होता है उसको क्लियर करने का मैं पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो आइए ncert में चलते हैं, और जो पैराग्राफ छूट गया था, है ना, आज हम लोग सिर्फ इंट्रोडक्शन करने वाले हैं, ठीक है, इंट्रोडक्शन करने वाले हैं। तो हम लोग क्या थे, ये पैराग्राफ छूट गया था ना बाबू, तो ये पैराग्राफ को हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। देखिए इस पैराग्राफ में क्या समझाने की कोशिश करी जा रही है, फिर से ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे उतना डिटेल में लिखा नहीं जाएगा, पहले ही मैंने बताया था आपको ncert बहुत प्यारी बुक है और आपको पता भी नहीं चलेगा और कब वो किसी भी कॉन्सेप्ट को सिखा के चली जाती है। तो ये बहुत प्यारी बुक है, इसको हम लोग बहुत रिस्पेक्ट करेंगे और बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, तभी ये बुक मुझे रिस्पेक्ट करेगा, हम सभी को रिस्पेक्ट करेगा, ठीक है। आपको सबसे पहले पढ़ना पड़ता है बुक को, ठीक है। आप टाइम स्पेंड करो ncert के साथ, ठीक है। तो हम क्या बात कर रहे थे आपसे कि यहाँ पे भी ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन, एक तो ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन लिविंग और नॉन लिविंग हुआ, दूसरा क्लासिफिकेशन यहाँ पे किया जा रहा है, उसका बेसिस क्या है, उसका बेसिस ये है कि वो लाइट को इमिट कर रहा है कि नहीं, उससे लाइट जनरेट हो रहा है कि नहीं, उससे लाइट प्रोड्यूस हो रहा है कि नहीं। अगर लाइट प्रोड्यूस होगा तो वैसे ऑब्जेक्ट को लुमिनस ऑब्जेक्ट बोलेंगे, अगर जो ऑब्जेक्ट से लाइट नहीं निकलेगा, लाइट नहीं दिखेगा, इसको जब मैं और समझाऊंगा ना तो आपको और क्लियर होगा, ठीक है। चलिए इतना पहले हम लोग समझते हैं ना, इतना समझते हैं। आइए बोर्ड पे आइए, क्योंकि समझने वाली बात तो बोर्ड पे ही पॉसिबल है ना। आइए तो ऑब्जेक्ट का क्लासिफिकेशन हम लोग फिर से करते हैं वन सेकेंड, है ना। यहाँ पे फिर से ऑब्जेक्ट का देखो, अगर आप क्लासिफिकेशन का बेसिस याद रखोगे ना तो आप कभी नहीं भूलोगे। ऑब्जेक्ट का फिर से हम लोग क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, ठीक है बाबू। और यहाँ पे क्लासिफिकेशन का बेसिस क्या होगा, बेसिस ध्यान रखना आप। इसका बेसिस होगा, इसका बेसिस ये होगा कि वेदर, है ना, वेदर इट मतलब क्या, वो ऑब्जेक्ट, वेदर इट इमिट्स, है ना, इट इमिट्स या फिर व्हाट प्रोड्यूस या फिर जनरेट भी लिख सकते हो, ये तीनों टर्म का मतलब एक ही है, ठीक है। वेदर इट इमिट्स या प्रोड्यूसेज या जनरेट्स व्हाट लाइट और नॉट, मतलब क्या, मतलब ये कि वो ऑब्जेक्ट जो है ना लाइट प्रोड्यूस करता है कि नहीं, उससे रोशनी निकलती है कि नहीं, रोशनी का सोर्स है कि नहीं वो ऑब्जेक्ट, ठीक है, किस तरह का रोशनी वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर समझो, अगर समझो कि इमिट है ना, अगर वो ऑब्जेक्ट जो है ना इमिट्स लाइट, है ना, इमिट्स लाइट, ठीक है, वो लाइट इमिट कर रहा है, ठीक है, जनरेट कर रहा है, तो हम लोग ऐसे ऑब्जेक्ट को बोल देंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट। अब कहीं भी लुमिनस ऑब्जेक्ट बोलने का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि कहीं ना कहीं वो लाइट का सोर्स है, उससे लाइट निकलता है। अगर वो does not, do not emit light, ठीक है, do not emit, emits light, light को इमिट नहीं कर रहा है वो ऑब्जेक्ट, तो वो ऑब्जेक्ट नॉन ल्यूमिनस हो जाएगा, ठीक है। नन का मतलब कोई भी वर्ड के पहले नन लग जाएगा ना, मतलब नहीं है, वो लुमिनस है ही नहीं। किसके, किसके पहले लगा है, लुमिनस के पहले नन लगा है, इसका क्या मतलब, वो लुमिनस है ही नहीं। लुमिनस नहीं है तो क्या है, नॉन लुमिनस है। तो इस तरीके से हम लोग समझेंगे, ठीक है। अभी और एक्सप्लेन मैं कर दूंगा इसको, पहले वीडियो पॉज करके इतना लिख लीजिए आप। आई होप, आई होप कि आपने लिख लिया है बाबू, है ना। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं और समझते हैं इसको कि लुमिनस ऑब्जेक्ट का क्या मतलब है। लुमिनस ऑब्जेक्ट का मतलब है, फिर से समझो आप, फिर से समझो कि ऐसी ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, वैसे सारे ऑब्जेक्ट को हम लुमिनस बोलेंगे, objects that what generate, generate या इमिट या प्रोड्यूस कुछ भी, ठीक है, जनरेट या फिर emit what, their own light, their own light, उसके पास खुद का लाइट होगा बाबू, ठीक है। एग्जाम्पल, कुछ एक एग्जाम्पल देखिए, जैसे अगर आपके पास सन है, है ना, सूर्य, आपको पता है इसके पास अपनी रोशनी है और यही सन के वजह से आज पूरा दुनिया रोशनी को देख पाता है, पूरा दुनिया में आज रोशनी है, ठीक है। स्टार्स, स्टार्स के पास भी अपना लाइट है, खुद का लाइट होना चाहिए, ऑन लाइट, ठीक है। स्टार्स हो गया। कैंडल, जब आप कैंडल जलाते हो, है ना, जब आप कैंडल जलाते हो तो उससे भी रोशनी निकलती है, या फिर टॉर्च। इन सभी एग्जाम्पल को ध्यान में रखना आप, ठीक है। ये सब एग्जाम्पल्स है किसका, लुमिनस ऑब्जेक्ट का, ये सबको हम लोग बोलते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट, ठीक है। और नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं, object that, object that does not, does not produce its own light, उसके पास खुद का लाइट नहीं होता तो प्रोड्यूस क्या करेगा, तो वैसे ऑब्जेक्ट को हम नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल हो गया मून, आपको पता है मून के पास अपनी रोशनी नहीं है। ट्री, पेड़ देख लो, पेड़ के पास भी लाइट इमिट नहीं करता है। बुक हो गया आपका बुक, ये सब जो है ना इमिट नहीं करता, तो ये सबको हम लोग बोलेंगे नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट है, और इन सबको बोलेंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट है। वीडियो पॉज करके पहले इतना लिख लीजिए आप। आई होप, आई होप कि आपने लिख लिया होगा। तो बाबू यही समझाने की कोशिश करी जा रही थी आपको कि लुमिनस और नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट होता क्या है, ठीक है। आइए ncert में चलते हैं और देखते हैं अभी आपको कि ncert में और क्या, यही समझाने की कोशिश करी जा रही थी कि लुमिनस ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं, नॉन लुमिनस किसको बोलते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। और जो ये बात दिया हुआ बाबू कि हम लोग किस प्रकार से देखते हैं, किस तरीके से हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, ये नेक्स्ट क्लास में मैं इसको डिस्कस कर दूंगा अच्छे से, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें टाइम लग जाएगा, डायग्राम ड्रॉ करके बढ़िया तरीके से समझाने वाला हूं मैं इस चीज़ को, ठीक है। इसलिए आज हम लोग इसको नहीं करते हैं। इस पैराग्राफ को, इसमें कुछ बात लिखा हुआ नहीं है, लेकिन यहाँ समझाने की कोशिश करी जा रही है कि हम लोग किस तरीके से देखते हैं ना, किस तरीके से, इसको मैं समझा दूंगा आपको कल, कल इसको मैं समझाऊंगा, ठीक है, डिटेल में। चलिए बाबू, मुझे उम्मीद है कि आपको चीज़ों के बारे में आइडिया लग गया होगा, ठीक है ना। मुझे भरोसा है अगर आपको फिर भी समझ नहीं आया होगा तो आप क्या करना, आप कमेंट करना, है ना, कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम्स को रखना, ताकि हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसको डिस्कस कर देंगे, ठीक है। देखिए तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है बाबू होमवर्क। होमवर्क में आप क्या करना, सबसे पहला होमवर्क है कि लेक्चर वन को आज रिवाइज करना आप, जो आज रिवाइज टुडेज क्लास, जो आज पढ़े उसको पढ़ के आना, याद मत करना, पढ़ के आना। कोशिश करना कि जो पढ़ाया गया था, जिस तरीके से बताने की कोशिश करी जा रही थी, आप रिकॉल करने की कोशिश करना मेरी बात को, ठीक है। दूसरा, आप टॉपिक पहला पढ़ के आना, इलेवन पॉइंट वन को पढ़ के आना, जो transparent opaque and translucent object है उसको पढ़ के आना बाबू, ठीक है। और रिवाइज करके आना अच्छे से, और डेली क्लास होगी, आप डेली अटेंड करना क्लास को, ठीक है ना बाबू। चलिए आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर होगी। हम लोग क्लास को यहीं वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अच्छा खाना खाएं, always keep your mother happy. जय हिंद।